क्या आपको this that these those का use करने में कंफ्यूजन होता है कि कहाँ दिस लगाएं, कहाँ दैट लगाएं, कहाँ दीज लगेगा, कहाँ दोज लगेगा? तो टेंशन मत लीजिए क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर करने वाली हूँ। तो बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। Let's start the video. पहले सीखते हैं दिस और दैट के बारे में। ये बेसिकली हमारे सिंगुलर प्रोनाउन है। सिंगुलर यानी एक वचन और प्रोनाउन यानी सर्वनाम। सर्वनाम वो होते हैं जो संज्ञा के बदले में यूज होते हैं। संज्ञा यानी किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, किसी पर्सन, प्लेस या थिंग के बदले में यूज होते हैं। पहले जानते हैं दिस का use. तो दिस वहां यूज होता है जब कोई चीज या पर्सन एक है यानी सिंगुलर है लेकिन हमारे पास में है तो हम दिस का use करते हैं। और जब कोई चीज या पर्सन एक है यानी सिंगुलर है लेकिन हमसे दूर है तो हम दैट का use करते हैं। तो समझ रहे हैं आप लोग, कोई चीज या पर्सन एक है हमारे पास में है तो हम दिस लगाएंगे, और जब कोई चीज या पर्सन एक है लेकिन हमसे दूर है तो हम दैट लगाएंगे। चलिए कुछ examples की हेल्प से दिस और दैट के use को समझते हैं। यह एक पेन है, तो इसे हम English में कैसे बोलेंगे? ये पेन एक है यानी सिंगुलर है और मेरे पास में है, तो हम बोलेंगे दिस इज अ पेन, क्योंकि ये पेन एक है और मेरे पास में है इसलिए हमने दिस का use किया है। चलिए अब इस पेन को मैं थोड़ा दूर रख देती हूँ, तो अब मैं बोलूंगी वह एक पेन है, तो इसे हम English में बोलेंगे दैट इज अ पेन, क्योंकि पेन एक है यानी सिंगुलर है लेकिन हमसे दूर है इसलिए हम दैट का use करेंगे। चलिए एक और एग्जाम्पल से इसे समझते हैं। यह एक कप है, तो इसे हम English में बोलेंगे दिस इज अ कप, क्योंकि कप एक है यानी सिंगुलर है और मेरे पास में है इसलिए मैंने दिस का use किया है। अब मैं इस कप को थोड़ा दूर रख देती हूँ, तो अब मैं बोलूंगी वह एक कप है, तो इसे English में बोलेंगे दैट इज अ कप, क्योंकि कप एक है यानी सिंगुलर है लेकिन मुझसे दूर है इसलिए मैंने दैट का use किया है। यह एक केक है, तो हम English में बोलेंगे दिस इज अ केक, क्योंकि केक एक है यानी सिंगुलर है और मेरे पास में है तो हम दिस का use करेंगे। वह एक केक है, तो हम English में बोलेंगे दैट इज अ केक, क्योंकि केक एक है यानी सिंगुलर है लेकिन मुझसे दूर है तो हम दैट का use करेंगे। सीखते हैं दीज एंड दोज का use. ये हमारे प्लूरल प्रोनाउन होते हैं, प्लूरल यानी बहुवचन।
These का use वहाँ होता है जब कोई चीज़ एक से ज़्यादा हो, यानी प्लूरल हो और हमारे पास में हो, तब हम दीज का use करते हैं। और जब कोई चीज़ एक से ज़्यादा हो लेकिन हमारे से दूर हो तो हम दोज का use करते हैं। कोई चीज़ एक से ज़्यादा है और हमारे पास में है तो दीज का use, और कोई चीज़ एक से ज़्यादा है लेकिन हमसे दूर है तो दोज का use. चलिए कुछ examples की हेल्प से these and those के use को समझते हैं। ये पेन्स हैं, तो इसे English में बोलेंगे these are pens, क्योंकि पेन एक से ज्यादा है यानी प्लूरल है और मेरे पास में है, इसलिए हम दीज का use करेंगे। वो पेन्स हैं, इसे English में बोलेंगे those are pens, क्योंकि पेन एक से ज्यादा है यानी प्लूरल है और मेरे से दूर है, इसलिए हम दोज का use करेंगे। ये स्पून्स हैं, स्पून्स यानी चम्मच, तो इसे हम English में बोलेंगे these are spoons, क्योंकि स्पून एक से ज्यादा है और मेरे पास में है, इसलिए हम दीज का use करेंगे। वो स्पून्स हैं, तो इसे हम English में बोलेंगे those are spoons, क्योंकि स्पून एक से ज्यादा है यानी प्लूरल है लेकिन मुझसे दूर है, इसलिए हम दोज का use करेंगे। ये चॉकलेट्स हैं, these are chocolates, क्योंकि चॉकलेट्स एक से ज्यादा है यानी प्लूरल है और मेरे पास में है, इसलिए हम दीज का use करेंगे। वो चॉकलेट्स हैं, those are chocolates, क्योंकि चॉकलेट्स एक से ज्यादा है यानी प्लूरल है और मुझसे दूर है, इसलिए हम दोज का use करेंगे। एक बार इसे फिर से समझते हैं कि जब कोई चीज एक हो यानी सिंगुलर हो और हमारे पास में हो तब हम दिस का use करते हैं, और जब कोई चीज एक हो लेकिन हमसे दूर हो तब हम दैट का use करते हैं। और जब कोई चीज एक से ज्यादा हो यानी प्लूरल हो और हमारे पास में हो तब हम दीज का use करते हैं, और जब कोई चीज एक से ज्यादा हो और हमसे दूर हो तब हम दोज का use करते हैं। I hope आपको इतना क्लियर हो गया होगा। जब हम खुद किसी को किसी से इंट्रोड्यूस कराते हैं तब हम दिस का use करते हैं, और जब हम एक से ज़्यादा लोगों को इंट्रोड्यूस कराते हैं तब हम दीज का use करते हैं। चलिए इसे एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। अब सपोज कीजिए कि आपको अपने फादर को अपने फ्रेंड से इंट्रोड्यूस कराना है, तो आप अपने फ्रेंड से बोलोगे यह मेरे पापा हैं, तो इसे English में कहेंगे दिस इज माय फादर, और अपने पापा से बोलोगे यह मेरा दोस्त है, इसे English में कहेंगे दिस इज माय फ्रेंड. और अगर आपके एक से ज्यादा फ्रेंड आए हैं तो आप बोलेंगे यह मेरे दोस्त हैं, these are my friends.
जब हम खुद नहीं बताते, हम किसी और के बारे में पूछते हैं तो उस टाइम हम दैट का use करते हैं और एक से ज़्यादा लोगों के लिए those का use करते हैं। चलिए इसे एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। जब हम किसी से पूछते हैं क्या वो तुम्हारी मम्मी है, तो इसे हम English में कहेंगे is that your mother. तो यहाँ हम कुछ बता नहीं रहे हैं, यहाँ हम पूछ रहे हैं कि क्या वो तुम्हारी मम्मी है, तो इसलिए हमने यहाँ दैट का use किया है। क्या वो तुम्हारे दोस्त हैं, तो यहाँ हम एक से ज़्यादा लोगों के लिए पूछ रहे हैं, इसलिए हम इसे English में कहेंगे आर those your friends. तो यहाँ हमने एक से ज़्यादा लोगों के लिए पूछा है, इसलिए हमने those का use किया है। फ़ोन पे बात करते टाइम जब हम खुद अपना इंट्रोडक्शन किसी को देते हैं तब हम This ka use करते हैं। For example, hello this is Neha. Phone पे बात करते टाइम जब आप किसी अननोन पर्सन से बात करते हो या किसी अनजान व्यक्ति से बात करते हो तो उस टाइम आप बोलोगे हु इज दिस या हु इज दैट. आज के दिन का कोई भी टाइम, जैसे आज की सुबह, आज की दोपहरी, आज की शाम, सिर्फ आज की रात छोड़ के, क्योंकि आज की रात के लिए हम टुनाइट का use करते हैं, तो इन सब के लिए हम This ka use करते हैं, जैसे this morning, this afternoon, this evening. जो साल, जो महीना या जो हफ्ता चल रहा है उसके लिए हम This ka use करते हैं, जैसे इस साल यानी दिस ईयर, इस महीने यानी दिस मंथ, इस हफ्ते यानी दिस वीक। चलिए इस एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। मैं आज शाम पिज्जा खाऊंगी। I will eat pizza this evening. तो यहाँ आज शाम की बात हो रही है, इसलिए हमने दिस इवनिंग लगाया है। मैं इस हफ्ते बहुत बिजी हूँ। I am very busy this week. तो इस हफ्ते की बात हो रही है, इसलिए हमने दिस वीक लगाया है। मैं इस महीने नॉनवेज नहीं खाऊंगी। I will not eat non-veg this month. तो इस महीने की बात हो रही है, इसलिए हमने दिस मंथ लगाया है। मैं इस साल नया घर खरीदूंगी। I will buy a new house this year. तो इस साल की बात हो रही है, इसलिए हमने दिस ईयर use किया है। जो टाइम, जो साल, जो महीना या जो हफ्ता बीत चुका है या आने वाला है, उसके लिए हम दैट का use करते हैं। जैसे वो सुबह, दैट मॉर्निंग, वो शाम, दैट इवनिंग, वो साल, दैट ईयर, वो महीना, दैट मंथ, वो हफ्ता, दैट वीक।
मैं उस दिन बहुत थका हुआ था। I was very tired that day. तो उस दिन की बात हो रही है, इसलिए हमने दैट का use किया है। इस बार यानी this time, वो इस बार अपना जन्मदिन नहीं मनाएगा। He will not celebrate his birthday this time. तो इस बार की बात हुई है, इसलिए हमने this time का use किया है। इस बार वो तुम्हें नहीं छोड़ेगा। This time he won't leave you. उस वक्त या उस समय यानी that time. उस वक्त मैं सो रही थी। I was sleeping at that time. तो यहाँ पे उस वक्त की बात हुई है, इसलिए हमने that time का use किया है। उस वक्त वो बिजी था। He was busy at that time. तो यहाँ पर भी उस वक्त की बात हुई है, इसलिए हमने that time का use किया है। आज का दिन या यह दिन यानी this day या टुडे। यह दिन मेरे लिए बहुत खास है। This day is very special for me. मुझे आज का दिन याद रहेगा। I will remember this day. That day आने वाला दिन या पुराना दिन। वह उस दिन दुखी था। He was sad that day. तो यहाँ पे उस दिन की बात हुई है, इसलिए हमने दैट का use किया है। मैं उस दिन थकी हुई थी। I was tired that day. तो यहाँ पर भी उस दिन की बात हो रही है, इसलिए हम दैट का use करेंगे। आजकल के दिन these days. वो आजकल बिजी है। He is busy these days. क्या तुम आजकल के दिनों को याद करोगे? Will you miss these days. तो यहाँ पर भी आजकल के दिन की बात आई है, इसलिए हमने these का use किया है। Those days बीते हुए दिन या आने वाले दिन। मुझे उन दिनों की याद आती है। I miss those days. तो उन दिनों की बात हो रही है, इसलिए हमने those का use किया है। हम उन दिनों को नहीं भूल सकते। We can't forget those days. That ka use कंजंक्शन के जैसे भी होता है, यानी दैट कभी-कभी दो sentences को जोड़ने का काम भी करता है। जब दो sentences के बीच में दैट आए तो उसका मतलब कि होता है। चलिए इस एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं।
मुझे पता है कि वह बुद्धिमान है। I know that she is intelligent. तो यहाँ पे दैट दो sentences के बीच में आया है, तो ये दैट एक कंजंक्शन का काम कर रहा है, यानी दो sentences को जोड़ने का काम कर रहा है। उसने मुझे बताया कि वह खाना बना रही है। She told me that she is cooking. तो यहाँ पे भी दैट कंजंक्शन का काम कर रहा है, यानी दो sentences को जोड़ने का काम कर रहा है। दैट का कभी-कभी मीनिंग वो या उस भी होता है। चलिए इस एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। मुझे उस रंग से नफरत है। I hate that colour. तो यहाँ पर उसके लिए हमने दैट का use किया है। मैं वो काम नहीं कर सकता। I can't do that work. तो यहाँ पे हमने वो के लिए दैट का use किया है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए, जिससे कि बाकी लोग भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.